हेलो फ्रेंड्स, आपका मेरे चैनल पर स्वागत है। एक समय की बात है, एक नगर में एक राजा रहा करता था। वह अपने सैनिकों के साथ शिकार खेलने के लिए जंगल में गया। बहुत देर हो गई मगर एक भी शिकार उसके हाथ नहीं आया। चलते चलते सैनिक भी थक चुके थे, इसलिए उन्होंने राजा से कहा, हे महाराज, आप तो घोड़े पर हैं, इसलिए आप ज़्यादा थके नहीं होंगे, किंतु हम लोगों के पैर दुखने लगे हैं और पानी प्यास से व्याकुल हो रहे हैं। इस पर महाराज कहते हैं, ठीक है, तुम लोग वापस राजमहल लौट सकते हो, मैं तो शिकार किए बिना वापस नहीं लौटूंगा। महाराज के आदेश पर सभी सैनिक वापस राजमहल लौट गए। अब महाराज अकेले जंगल में शिकार की तलाश में घूमते फिरते रहते हैं। बहुत समय हो गया मगर एक भी शिकारी दिखाई नहीं दिया। रात हो गई थी। चलते हुए महाराज को एक तालाब दिखाई दिया। उन्होंने सोचा कि थोड़ा सा पानी पी लेता हूँ। महाराज पानी पीने के लिए अपने घोड़े से उतरकर जब पानी पी रहे थे, तभी तालाब के दूसरे छोर में एक सुंदर सी कन्या पानी लेने के लिए आई। महाराज उसे देखकर मंत्रमुग्ध हो गए। महाराज पहले नजर में ही उस कन्या से प्रेम कर बैठे। वह कन्या अपनी मटकी में पानी भरकर वहां से जाने लगी। महाराज भी उनके पीछे पीछे चलने लगे, मगर कुछ ही दूरी पर वह कन्या गायब हो गई। महाराज को समझ में नहीं आया कि वह कन्या आखिर गई तो कहाँ गई। महाराज अपने सुध-बुध खोकर पागलों की तरह उस कन्या को पूरे जंगल में ढूंढते फिरते रहे, मगर वह कन्या नहीं मिली। महाराज उस अप्सरा रूपी कन्या को भुला नहीं पा रहे थे और वहीं तालाब के पास जाकर उसका इंतजार करने लगे और वहीं पर सो जाए सो जाते हैं ताकि सुबह जब कन्या आए तो उनसे मिल सके। महाराज रात भर सो न सके और सुबह का इंतजार करते रहे और जैसे ही सुबह हुई महाराज उठ गए और कन्या की राह देखने लगे, मगर वह कन्या दिन को कभी नहीं आई ही नहीं। महाराज सोचने लगे शायद वह कन्या शाम को ही आती होगी, इसलिए उसने प्रतीक्षा करने की सोची। और जब शाम हुई वह कन्या पानी पीने के लिए उस तालाब की ओर आई और पानी भरने लगी। उसे देख महाराज जल्दी से उसके पास चले गए और बोले, हे अप्सरा रूपी कन्या, तुम कौन हो, कहाँ से आई हो? कन्या कुछ कहती नहीं, मगर महाराज उससे दोबारा पूछते हैं, फिर भी कन्या चुप रहती है और पानी भरकर वहां से चली जाती है। रोज इसी तरह से महाराज वहीं पर आकर उस कन्या से उसका नाम पूछते हैं, मगर कन्या जवाब नहीं देती। एक दिन राजकुमारी रात के पहले ही अपना चेहरा ढककर पानी लेने के लिए तालाब आती है। उस दिन महाराज गुस्से में आकर उस कन्या के नजदीक चले जाते हैं और कहते हैं, हे अप्सरा रूपी कन्या, मैं आपके प्रेम में विवश होकर कई दिनों से इस जंगल में भटक रहा हूँ। अब तो अपना नाम बता दीजिए, मैं तुमसे बेइंतहा प्रेम करता हूँ, आपसे विवाह कर अपने महल की रानी बनाना चाहता हूँ। हमेशा की तरह कन्या कुछ न कहकर अपनी कुटिया की ओर जाने लगती है। तभी महाराज उसके हाथ को पकड़कर उसके चेहरे से नकाब को हटा देते हैं, जिससे उसकी बदसूरती दिखाई दे जाती है।
यह देखकर राजकुमार चौंक जाता है। फिर भी राजकुमार उनसे उतना ही प्रेम करता है और उस कन्या से कहता है, अब हे अप्सरा रूपी कन्या, तुम्हारे इस चेहरे का राज क्या है? मुझे तो मालूम नहीं। दिन में बदसूरत और रात में एक अप्सरा से भी ज़्यादा सुंदर हो जाती हो, मगर अब भी मैं तुम्हें उतना ही बेइंतहा प्रेम करता हूँ। इस पर कन्या कहती है, युवराज सुनना चाहते हैं तो सुनिए। एक बार जब मैं और मेरी सखियाँ अपने राजमहल के बगीचे में खेल रही थी, तभी एक कुबड़ा ऋषि हमारे बगीचे में आ पहुँचा और मुझे देखते मेरी सुंदर पर पर मोहित हो गया। मुझसे विवाह करने का प्रस्ताव मेरे सामने रखा, मगर मैंने उसे उसका उपहास उड़ाते हुए कहा कि देखो, यह कुबड़ा ऋषि मुझसे विवाह करना चाहता है, जो ढंग से खड़ा भी नहीं हो पा रहा है। इस पर ऋषि ने मुझे श्राप देते हुए कहा, अरे दुष्ट कन्या, अगर किसी के प्रेम को ठुकरा दिया जाए तो ये ये तो ठीक है, मगर उसकी कमजोरी का उपहास उड़ाना ठीक नहीं है, इसलिए मैं तुझे श्राप देता हूँ। जैसे जैसे सुबह होगी तुम्हारी खूबसूरती बदसूरती में बदलती जाएगी और जब तुम अपने आप को देखोगी तो तुम्हें घिन आने लगेगी, लोग तुम पर थूकेंगे। जैसे ही रात होगी तुम पुनः अपने असली रूप में आ जाओगी। जैसे जैसे सुबह होगी तुम्हारी बदसूरती खूबसूरत खूबसूरती बदसूरती में बदलती जाएगी और जब तुम अपने आप को देखोगी तो तुम्हें घिन आने लगेगी, लोग तुम पे थूकेंगे। जैसे ही रात होगी तुम पुनः अपने असली रूप में आ जाओगी। राजकुमारी कहती है, ऋषि मुझे क्षमा करें, मुझसे बहुत बड़ी गलती हो गई, मुझे ऐसा नहीं करना चाहिए था। यह कहते हुए राजकुमार उसके पैरों में गिर जाती है और बार बार क्षमा याचना करती है। इस पर ऋषि को दया आ जाती है और कहते हैं, तो ठीक है कन्या, जब कोई राजकुमार तुम्हें तुम्हारी इस अवस्था में भी प्रेम करे तो तुम्हारी यह श्राप टूट जाएगा। अब राजकुमार के प्रेम से उस राजकुमारी का श्राप भी टूट जाता है और दोनों एक दूसरे से विवाह कर महल की ओर लौट जाते हैं।